Hello everyone, welcome back to our channel. आज के इस video me ham jumpsuit बनाना सीखेंगे और इसकी cutting and stitching सीखेंगे step by step. तो देखिए इस तरह से हमने ये Jumbsuit बनाया है और चलिए इसकी कटिंग स्टार्ट करते हैं। तो हमने देखिए इस तरह से Jumbsuit बनाने के लिए हमने ये फैब्रिक लिया है और ये हमारी कॉटन फैब्रिक है और फैब्रिक को हमने ढाई मीटर लिया है। ढाई मीटर फैब्रिक में आपकी Jumbsuit आराम से बन जाएगी। तो देखिए फैब्रिक को हमने कॉटन फैब्रिक लिया है। तो चलिए इसकी कटिंग स्टार्ट करते हैं। तो फैब्रिक को हमने खोलकर और इसमें से हमने अपनी टॉप पार्ट की कटिंग कर लेते हैं। तो टॉप पार्ट के लिए हमने फैब्रिक निकाल लिया है। तो देखिए ये हमारी डबल फोल्ड में है फैब्रिक। अब हम इसे फोर फोल्ड में कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड में कर लिया है। इस तरह से हमारी ये फैब्रिक फोर लेयर में हो गई है और इसकी हम लेंथ लेंगे। तो यहाँ पे हमने टॉप पार्ट की लेंथ सत्रह इंच पे रखा है, सोलह इंच पे हमने टॉप को रेडी करेंगे और एक इंच हमने मार्जिन रखा है। तो इस तरह से Jumbsuit बनाने के लिए आपको Jumbsuit की टॉप पार्ट सोलह इंच पे रखनी होगी, जिससे फिटिंग काफ़ी अच्छी आएगी और एक इंच हमने मार्जिन रखा है। और यहाँ पे देखिए इसकी विड्थ हमने लगभग साढ़े ग्यारह इंच पे इसके विड्थ रखा है। तो चलिए इसकी मार्किंग करते हैं। तो यहाँ पे हमने शोल्डर की मार्किंग करेंगे। तो शोल्डर को हमने सेवन इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से आर्म होल को भी हमने सेवन इंच में मार्क करनी है, जैसे नॉर्मली हम कुर्ती में करते हैं बिल्कुल वैसे ही मार्क करनी है। तो इस तरह से हमने और लाइन को स्ट्रेट कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए अब अपनी बस्ट की मार्किंग करेंगे। तो बस्ट थर्टी सिक्स इंच की मैं बना रही हूँ, तो इसकी फोर पार्ट नाइन इंच होगी। तो मैं यहाँ बस्ट की नाइन फोर पार्ट को फोर पार्ट लूँगी, यानी कि नाइन इंच पे मार्क कर लूँगी। और यहाँ से देखिए अब अपनी हमने कमर की मार्किंग करनी है। तो मैं यहाँ पे कमर की मार्किंग ना करके हमें हिप की मार्किंग करनी होगी है, क्योंकि मैं यहाँ बॉटम पार्ट को हम यहाँ पे अटैच करेंगे Jumbsuit बनाने के लिए। तो यहाँ पे हम अपनी हिप की मार्किंग लेनी होती है, अपनी कमर की मार्किंग नहीं लेनी है। तो जो भी आपकी हिप की मार्किंग है, यानी कि जो भी हम प्लाजो पैंट में ये इसकी मार्किंग करें, यानी बॉटम को उस हिसाब से हमें मार्किंग करनी होती है। तो हिप हमारी छत्तीस इंच है, तो इसकी फोर्थ पार्ट करेंगे तो nine inch plus two inch हमने मार्जिन ऐड कर लेनी है, यानी कि ग्यारह इंच पे हमें मार्क कर लेनी है। तो मैं यहाँ हिप की मार्किंग लूँगी। तो हमने हिप की मार्किंग कर लिया है अपनी कमर की साइड में और यहाँ से भी हमने दो इंच मार्जिन ऐड कर लेनी है और लाइन को ज्वाइंट कर लेंगे। तो यहाँ से हमने लाइन को ज्वाइंट कर लेनी है। तो टॉप पार्ट में आपको कमर के साइड में आपको हिप की मार्किंग करनी है और यहाँ से हमने आर्म होल में शेप देनी है, हमने बैक आर्म होल के लिए शेप दिया है और यहाँ पे हाफ इंच अंदर से करते हुए अपनी फ्रंट आर्म होल के लिए भी हमने शेप दे देनी है। तो यहाँ हमने शेप दे दिया है। अपनी नेक की मार्किंग करेंगे।
तो नेक हमने थ्री इंच पे मार्क करनी है और यहाँ से नेक डीप हमने चार इंच पे रखेंगे, यानी कि ये हमारी बैक नेक है। और यहाँ से फ्रंट नेक के लिए हमने पाँच इंच पे इसकी डीप रखनी है। और और इस तरह से लाइन को स्ट्रेट करके हमने नेक में शेप दे देनी है। तो यहाँ पे नेक डीप हमने बैक के लिए चार इंच और फ्रंट के लिए हमने पाँच इंच पे रखा है और इस तरह से मार्क कर लेंगे। और अब इसकी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे पहले मैं बैक नेक की कटिंग करूँगी और बैक आर्म होल के लिए कटिंग कर लेते हैं। और तो देखिए इस तरह से हमारी ये कटिंग हो गई है और यहाँ से हाफ इंच हमने शोल्डर को डाउन कर लेनी है। तो और इसकी हम कटिंग कर लेंगे। तो हाफ इंच हमने शोल्डर को भी डाउन कर लिया है और इसमें से हमने बैक पार्ट को अब अलग करनी है। तो यहाँ से देखिए हमने बैक पार्ट को अलग कर लेंगे और इस तरह से फिर से फ्रंट पार्ट को लेंगे और इसकी हमने नेक की कटिंग कर लेनी है और आर्म होल के भी हम कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए हमारी ये टॉप पार्ट की कटिंग हो गई है। अब हम अपनी बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे देखिए बॉटम पार्ट के लिए हमने इस तरह से फैब्रिक को फोर फोल्ड में रखा है। तो देखिए बॉटम पार्ट के लिए हमने फैब्रिक को फोर लेयर में रख लिया है और अब इसकी मार्किंग करेंगे। तो हमने जो टॉप पार्ट की कटिंग किया है उसको हम लेंगे और इस तरह से हम यहाँ पे रखेंगे। और यहाँ के देखिए क्योंकि टॉप पार्ट में हमने जो हिप की मार्किंग किया है तो इसी हिसाब से यहाँ पे भी हम मार्क कर लेंगे और इस तरह से यहाँ पे हमने आसन की लेंथ लेंगे, यानी कि आसन की मार्किंग करेंगे। तो मैं यहाँ आसन को पंद्रह इंच में मार्क की हूँ, यानी कि आसन की लेंथ हमने पंद्रह इंच पर रखा है। ये मैं मीडियम साइज़ के लिए बना रही हूँ, तो मैं यहाँ पे पंद्रह इंच में मार्क की हूँ अपनी आसन की। अगर आप इससे भी हैवी साइज़ के बनाएंगे तो आपको एक से दो इंच ज़्यादा लेनी होगी। और तो इस तरह से हमने आसन को पंद्रह इंच पर रखा है। और यहाँ पे देखिए टॉप को हमने टॉप पार्ट में ही हमने हिप हिप की मार्किंग की थी, तो इसी हिसाब से हमने बॉटम को रखा है इसके बराबर। और यहाँ से हमने आसन को पंद्रह इंच पे मार्क कर लिया है और यहाँ से ढाई इंच हमने मार्क करेंगे क्रोच के लिए। तो यहाँ पे ढाई इंच पे हमने क्रोच के लिए मार्क कर लेनी है और इस तरह से इस लाइन को स्ट्रेट करके हमने क्रोच में शेप दे देनी है। तो Jumbsuit की आप जब भी कटिंग करेंगे टॉप पार्ट में ही कमर के साइड में आपको अपनी हिप की मार्किंग कर लेनी है। और यहाँ से आप देखिए बॉटम की हम बॉटम पार्ट की मोहरी लेंगे तो वो हमने बारह इंच पे रखा है। और इस तरह से लेग शेपनर को रखते हुए हमने दोनों पॉइंट को जोड़ लेनी है। तो आप इसे इंची टेप से भी कर सकते हैं, दोनों पॉइंट पे रखते हुए इस तरह से मार्क कर लेंगे। तो इस तरह से हमारी ये मार्किंग हो गई है। और अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो मार्किंग पे हमने इसकी अब कटिंग कर लेनी है।
तो देखिए इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर लिया है। तो देखिए हमारी बॉटम पार्ट की भी कटिंग हो गई है। और यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे बॉटम पार्ट की लेंथ ले लेनी है। तो बॉटम लेंथ हमने थर्टी एट इंच पे रखनी है और यहाँ पे प्लस टू इंच हमने मार्जिन ऐड कर लेनी है, यानी कि फोर्टी इंच पे हमने इसके मार्क कर लेनी है। दो इंच हमने बॉटम को फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे हमने फोल्डिंग के लिए दो इंच रख लिया है और इस तरह से हमने देखिए फोर्टी इंच पे हमने मार्क कर लिया है बॉटम पार्ट को। और अपने टॉप पार्ट को हमने सोलह इंच पे कट किया है। तो इस तरह से हमने कटिंग कर लिया है। अब इसकी stitching करेंगे। तो यहाँ पे चलिए अब हम इसकी stitching करते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम नेक पट्टी को कट किया है और नेक पट्टी को इस तरह से इस पर रख के हमने अपनी नेक को रेडी कर लेनी है। तो यहाँ से हमने स्टिच लगाकर इस अंदर की साइड फोल्ड करके इसमें एक टॉपर स्टिच लगा लेंगे, जिसे नेक पट्टी में हम अपनी नेक को रेडी कर लेंगे, जैसे सिंपली हम करते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने रेडी कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए अपनी बैक साइड को हम लेंगे, बैक साइड में हम जीप लगाएंगे, यानी बैक साइड को हमने यहाँ पे खुला रखनी है। तो यहाँ बैक साइड में हम जीपर लगाएंगे। तो इस तरह से हमने इसे मार्क करनी है, सेंटर पे मार्क कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हमने यहाँ पे सेंटर पे मार्क लगा लेनी है और यहाँ से हमने देखिए इस तरह से अपने जीपर को लेनी है और जितनी भी इसकी लेंथ है उस हिसाब से यहाँ पे हम मार्क कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए जीपर की लेंथ हमारी जितनी है उतना पे हम एक मार्क लगा लेंगे। तो इस तरह से हमने ये मार्क लगा लिया है और इस यहाँ पे भी हमने सेंटर से लाइन को इस तरह से स्ट्रेट कर लेंगे। तो बिल्कुल सेंटर पे आनी चाहिए, इधर उधर नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हमने मार्क कर लिया, जो मार्किंग किया उसको हम कट कर लेंगे। तो इस तरह से हमने बैक पार्ट में कट कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको इस तरह से खुला रखनी होगी, जिससे आपको ये Jumbsuit पहनने में आसानी होगी। तो इस तरह से देखिए इसमें हम इस तरह से ये जीपर लगाएंगे। तो पहले देखिए इस तरह से एक हमने दो इंच का पट्टी कट किया है, यानी कि इसकी विड्थ दो इंच है, इसकी लेंथ इसके अनुसार है। और इसको भी हमने बीच से ऐसे कट कर लेनी है और इस तरह से देखिए इसके ऊपर रखनी है, इस तरह से जहां हमने कट किया है बैक नेक में। और इसको हमने उल्टा साइड में रखनी है, यानी कि रॉन्ग साइड में हमने इसको रख, इस पट्टी को रखनी है और इस तरह से हमने इसमें स्टिच लगा लेनी है। तो इस तरह से हमने स्टिच लगा लेंगे। तो देखिए हमने इस तरह से स्टिच लगा लिया है। अब इसे रॉन्ग साइड की ओर हमने इसे टर्न करनी है। तो देखिए इस तरह से हमने रॉन्ग साइड की ओर टर्न कर लेंगे इसे और इसको हमने अब इसे रॉन्ग साइड में रखनी है। तो इस तरह से हमने रॉन्ग साइड में रखनी है और इस यहाँ पे देखिए अपने जीपर को लेनी है। तो इस तरह से हमने ये जीपर को लेनी है और इसे भी हमने इस तरह से रॉन्ग साइड में रखेंगे। तो यहाँ पे मैं अब एक पिंच लगा के अच्छे से सेट कर देती हूँ।
और फिर इसमें हम स्टिच लगा लेंगे। तो देखिए हमने पिन को अच्छे से सेट कर लेनी है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी प्रेस कर दे। तो यहाँ पे देखिए हमने इस तरह से पिन से अच्छे से सेट कर दिया है इसे। अब हम देखिए इसमें यहाँ पे इस तरह से किनारे में इस तरह से स्टिच लगा लेनी है। और ये जो हमारी खुला साइड है यानी ऊपर की साइड है इसे हमने अंदर की ओर फोल्ड कर लेंगे और उसके बाद हमने स्टिच लगा लेनी है। तो यहाँ से देखिए हमने स्टिच लगा लिया है और सारे पिंच को हम निकाल लेंगे। तो हमने इस तरह से स्टिच लगा लिया है। अब इसे राइट साइड की ओर रखेंगे। तो यहाँ पे देखिए राइट साइड की ओर हमने रख लिया है और जीपर हमारी यहाँ पे राइट साइड में आ गई है। तो इस तरह से बहुत ही आसानी से ये हमारी जीपर लग जाएगी। तो देखिए इस तरह से हमने लगा लिया है। अब देखिए अब दोनों ही पार्ट को रख के हम इसकी शोल्डर को जॉइंट करेंगे। तो हम इसकी शोल्डर को जॉइंट कर लेते हैं। तो देखिए हमने इसकी शोल्डर को जॉइंट कर लिया है। अब हमने अपनी बॉटम पार्ट को स्टिच करेंगे। तो इस तरह से हमने जो बॉटम पार्ट को लेंगे और यहाँ पे देखिए इसे हमने रॉन्ग साइड में रखेंगे। तो यहाँ से हमने बॉटम पार्ट को रॉन्ग साइड में रख लेनी है। तो इस तरह से देखिए हमने इसे रॉन्ग साइड में रख के इसकी आसन में सिलाई लगा लेनी है। तो दोनों ही आसन में हमने सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ से देखिए हमने सिलाई लगा लिया है और इसे हम इस तरह से ओपन करके इसकी सेंटर में भी सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से इसकी सेंटर में हमने सिलाई लगा लेंगे और यहाँ से हमने बॉटम को भी फोल्ड कर देनी है। जो हमने मार्जिन दो इंच का लिया है इस तरह से फोल्ड कर देंगे। तो हमने यहाँ पे सिलाई लगा लिया है और अपनी स्लीव की कटिंग कर लेते हैं। तो स्लीव के लिए हमने देखिए फैब्रिक को फोर फोल्ड में रखा है, फोर लेयर में। और इस तरह से देखिए जो यहाँ पे हमारी ओपन साइड की ओर वहाँ से हमने तीन इंच पे मार्क करेंगे। तो इस तरह से देखिए हमने यहाँ पे थ्री इंच पे मार्क कर लेनी है और यहाँ से हमने ढाई इंच पे मार्क करेंगे और दोनों ही पॉइंट को मिलाते हुए अपने स्लीव के लिए हमने शेप दे देनी है। तो स्लीव की लेंथ हमने सोलह इंच पे रखा है, आप अपने अनुसार रख सकते हैं। तो और यहाँ पे देखिए हमने इसकी राउंड सिक्स इंच पे रखा है और एक इंच हमने मार्जिन ले लेनी है और यहाँ से हमने दोनों पॉइंट को मिलाते हुए इस तरह से लाइन को जॉइंट कर लेंगे। तो इस तरह से हमारी स्लीव की मार्किंग हो गई है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी ये simple स्लीव है। तो जैसे हमने simple स्लीव को कट करते हैं बिल्कुल वैसे ही कट कर लेनी है।
तो हमारी ये स्लीव की कटिंग हो गई है। अब इसे ओपन करके फ्रंट पार्ट में इसकी गहराई को कट कर देंगे दोनों ही स्लीव में। तो हमने ये कट कर लिया और यहाँ से देखिए हमने इस तरह से अलग से चार इंच की पट्टी कट किया है। इसको इस तरह से स्टिच करके हमने इस तरह से स्टिच करनी है, इसमें हमने डोरी लगाएंगे। तो हमने इसमें डोरी लगानी है, इसलिए हमने पट्टी को अलग से स्टिच करनी है। तो देखिए इस तरह से हमने पट्टी को स्टिच कर लिया है। अब हम इसको अपनी टॉप पार्ट में इसको ज्वाइन करेंगे, यानी कि अपनी स्लिप को हम अटैच कर लेंगे अपनी टॉप पार्ट में। तो इस तरह से गहराई वाला जो पार्ट है वो हमने फ्रंट की ओर रखनी है। तो यहाँ से देखिए इस तरह से हमने सिंपली इस तरह से स्टिच कर लेनी है। तो देखिए हमने स्लिप को भी जॉइंट कर लिया है। अब हम इसे रॉन्ग साइड में रख लेनी है और जो हमने मार्जिन लिया है, यानी कि जो हमारी फिटिंग की सिलाई सिलाई है वो लगाएंगे। तो इस तरह से हमारी जो फिटिंग की लाइन है उस पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो हमने सिलाई लगा लिया है और यहाँ से हमने बॉटम पार्ट को भी इस तरह से रेडी किया है। देखिए इस तरह से बिल्कुल ये बराबर आनी चाहिए। तो इस तरह से दोनों ही पार्ट हमारी बिल्कुल बराबर है, यानी इसकी हिप जो थी हमने ली थी इसलिए ये बिल्कुल बराबर है। तो अब देखिए इस तरह से हम इसे रॉन्ग साइड में रखेंगे। तो यहाँ से हमने रॉन्ग साइड में रखेंगे और इस तरह से सेंटर पे एक स्टिच लगा लेंगे। तो ये सिलाई हमारी बिल्कुल सेंटर पे ही आनी चाहिए। तो यहाँ से हमने रॉन्ग साइड में रख लिया है और टॉप पार्ट को भी हमने रॉन्ग साइड में रख लेनी है। और इस तरह से देखिए इस तरह से सेंटर से मिलाते हुए इसको हमने पूरी गोलाई में इस तरह से स्टिच कर लेंगे। तो यहाँ से हमने स्टिच कर लेनी है। इस तरह से मिलाते हुए हमने सेंटर को सेंटर से मिलाते हुए टॉप को और बॉटम पार्ट के सेंटर से मिलाते हुए इस तरह से इसको हमने पूरी गोलाई में स्टिच कर लेनी है। तो देखिए इस तरह से हमने स्टिच लगा लिया है और इसको हमने अब राइट साइड की ओर टर्न करनी है। तो यहाँ पे देखिए हमने इसे राइट साइड की ओर टर्न कर लेंगे। तो देखिए हमने इस तरह से राइट साइड की ओर टर्न कर लेंगे। अब यहाँ से हमने एक पट्टी लेनी है। तो देखिए इस तरह से लगभग ये दो इंच की इसकी चौड़ाई है और इसकी लेंथ हमारी पूरी गोलाई के अनुसार है। तो यहाँ पे हमने दो इंच, लगभग दो इंच पे हमने इस पट्टी को रखा है। इसकी हम बेल्ट बनाएंगे जिसमें कि हम डोरी लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए बेल्ट को बनाने के लिए हमने सबसे पहले क्या करनी है, इस तरह से इसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पे देखिए इस तरह से दोनों साइड में किनारे फोल्ड करके इस तरह से इसे रखते हुए स्टिच लगाएंगे। तो यहाँ पे बेल्ट को हम रख के इसकी दोनों किनारे पे स्टिच लगा लेंगे पूरी गोलाई में। तो यहाँ पे देखिए हमने बेल्ट की किनारे किनारे पर स्टिच लगा लेंगे जिसके इसमें हमने बीच में डोरी डाल सके। तो यहाँ से हमने इसकी साइड में स्टिच लगानी है इस तरह से फोल्ड करते हुए। तो फैब्रिक को हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे किनारे से और इसमें स्टिच लगाएंगे। देखिए कुछ इस तरह से।
अब इस साइड भी हमने स्टिच लगा लेनी है तो दोनों ही साइड में हमने फैब्रिक को फोल्ड करके स्टिच लगा लेंगे, जिससे हमारी बेल्ट रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए हमने फोल्ड करके दोनों साइड से स्टिच लगा लिया है। तो इस तरह से हमने स्टिच लगा लिया है। अब यहाँ पे हमने डोरी लिया है, जो कि हमने इसी फैब्रिक से ये डोरी बनाया है। तो इस तरह से लंबी सा डोरी हमने बना लेनी है और यहाँ से अब इस डोरी को इस बेल्ट में हमने डाल लेनी है। तो बेल्ट को देखिए दोनों साइड में हमने स्टिच किया है, जिससे डोरी डालने की जगह यहाँ पे आसानी से बन जाएगी। तो यहाँ पे देखिए हमने इस तरह से ये डोरी को डाल लिया है और इस तरह से आप अपने अनुसार इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं, यानी फिटिंग। तो देखिए इस तरह से बहुत ही आसानी से हमारी बेल्ट भी बन जाएगी, इसमें डोरी भी डल जाएगी। तो इस तरह से हमारी ये Jumbsuit रेडी हो गई है। तो इस तरीके से अगर आप अपने Jumbsuit बनाएंगे तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये बनेगी। और यहाँ पे देखिए हमने स्लीव में भी इस तरह से डोरी का यूज किया है। तो इस तरह से अगर आप बनाएंगे तो बहुत ही अच्छे से आपको Jumbsuit बनेगी और फिनिशिंग भी काफ़ी अच्छी आएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते करें।